दोस्तों, आज मैं ले आया हूँ आपको मेरे Terrace garden में और देने वाला हूँ garden का फुल टूर। बताऊँगा अभी मेरे garden में सब्जियों का क्या अपडेट है, साथ में जो खास टिप्स हैं इन पौधों की केयर की उनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो आज का वीडियो पूरा देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी इस तरह की वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। मैं आपको कुछ चीज़ यहाँ दिखा देता हूँ। देखिए, ये मेरे हाथ में है पुदीना के पौधे जो मैंने इस तरह से पानी में इसकी कटिंग लगाई थी। अब देखिए, पानी में इसकी रूट बन गई है और ऊपर ये जो पुदीना है इसकी न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। यहाँ आप देख सकते हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी ये पानी में ही ग्रो हो जाएगा और पानी में ही हम इसकी जो पहली ये पत्तियाँ हैं इन्हें हार्वेस्ट कर सकते हैं। तो वैसे तो मैंने मिट्टी में लगाने के लिए रूट ग्रो की थी और इसका कंप्लीट वीडियो चैनल पे पब्लिश भी है, आप जाकर देख सकते हैं कि कैसे मैंने इन्हें उगाया है इस तरह से पानी में। और अगर आपने कभी इस तरह से पानी में पुदीना उगाया है तो ज़रूर बताएँ कि मुझे इसे पानी में ही लगा रहने देना चाहिए या फिर इसे मिट्टी में लगा देना चाहिए, ताकि मुझे जो है आगे चल के पुदीना हार्वेस्ट करने मिले। वैसे अभी इसकी ग्रोथ तो हो रही है और पत्तियां भी हरी हैं, सूखी नहीं है। जो बड़ी पत्तियां देख रहे हैं आप ये पहले की हैं और जो ये छोटी पत्तियां हैं ये बिल्कुल अभी की न्यू ग्रोथ है, ये जो आप देख रहे हैं। तो इस तरह से ग्रोथ हो रही है। तो इसे मैं रख देता हूँ साइड में और बात करते हैं अभी हमारे garden में क्या अपडेट चल रहा है। तो यहाँ पे जो मेरे भिंडी के पौधे लगे हुए थे इनका मैं अपडेट दे देता हूँ पहले तो। अब इन पौधों में आने लगे हैं इस तरह से फूल। ये देखिए, भिंडी की जो पहले छोटी बड्स बनती हैं उनमें फिर ये फूल खिलेगा और फूल खिलने के बाद भिंडी बनना शुरू होगी। जैसे अभी इसमें फूल नहीं खिला है। तो कुछ लोगों का ये कहना है कि सर हमारे भिंडी के पौधे में तो फूल ही नहीं आ रहे, सीधे भिंडी आने लगी। तो ऐसा नहीं है, ये जो है अभी इसमें फूल खिलेगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। और पौधे लगभग अभी एक फीट के हैं और फूल आ रहे हैं, भिंडी लगने लगी हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सारे पौधे आप देख सकते हैं इस तरह से लगे हुए हैं। बड़ा grow bag है, साठ पंद्रह पंद्रह इंच का ये रेक्टेंगुलर grow bag है। इसमें हमने ढेर सारे भिंडी के पौधे लगाए हैं, थोड़े ज़्यादा घने लगा दिए हैं। दूरी एक फीट होनी चाहिए तो लगभग लगभग एक फीट हमने मेंटेन की हुई है। इस तरफ थोड़ी सी कम है, लगभग नौ इंच हमने दूरी रखी है, क्योंकि अभी ये पौधे बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे, छोटे ही होते हैं, लगभग दो ढाई फीट तक ये जाएंगे, भिंडी लगती जाएगी, पौधे बढ़ते जाएंगे। और लकड़ी का इस तरह से सहारा देना ज़रूरी है क्योंकि अभी ये बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं होते, तो लकड़ी का सहारा ज़रूर दीजिए। और नीचे स्पेशली अभी कोई केयर नहीं है, जो इनके पत्ते ख़राब हो रहे हैं बस हमें उन्हें हटा देना है। जैसे कि ये है, आप देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसको मैं यहाँ से तोड़ता हूँ। ये देखिए लीफ माइनर है इसमें, जो कि स्टार्टिंग में आ गया था। अभी ऊपर देखिए कोई लीफ माइनर नहीं है। तो हल्की जो सर्दियाँ थीं तब ये लीफ माइनर आया था। तो इसकी जो ये पत्तियां हैं इन्हें हटा देंगे। नीम ऑयल का स्प्रे भी करिएगा ताकि जो छोटी बारीक फ्लाई होती हैं वो यहाँ पर ना बैठें, काफ़ी इसमें आती हैं वो। और इसके साथ ही हमने यहाँ पर जो है येलो स्टिकी ट्रैप लगा दिए हैं, ये आप देख सकते हैं, ताकि जो कुछ फ्लाई जो है इसमें आके यहाँ पर चिपक जाती हैं। इसमें आप देख सकते हैं ढेर सारी जो है मक्खियाँ आप देख सकते हैं कितनी सारी इसमें चिपकी हुई हैं। तो इस तरह से ये आप स्टिकी ट्रैप का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अभी मैंने पूरे garden में स्टिकी ट्रैप लगा दिए हैं, आप देख सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा छोटी जो मक्खियाँ थीं वो बहुत ज़्यादा हो रही थी, इस चीज़ के लिए हमें ये काम करना पड़ा। और दूसरा बैच ये है, इसमें भी फूल आने लगे हैं। तो पौधे अभी छोटे थे तो हमने लकड़ी नहीं लगाई है, लेकिन यहाँ से ये भी अब पौधे बड़े हो रहे हैं। एक्चुअली इसमें क्या हो रहा है, यहाँ पे लगे हैं टमाटर तो धूप कम आ रही है। इस तरफ ये पौधे हो गए, इस तरफ टमाटर हो गए, तो धूप कम आने की वजह से ये जो भिंडी है ये भी कम आ, मतलब कि ग्रो अच्छे से नहीं हो रही है, पौधे कमज़ोर हैं। छोटे पौधे में ही आप देखिए ये चार चार इंच के पौधे में भिंडी आने लगी हैं। तो भिंडी धूप पसंद करती है और आपको इसे धूप में रखना है। अगर आप धूप में नहीं रखेंगे तो फिर कुछ इस तरह का रिजल्ट होगा। सेम पौधे हैं, सेम वेराइटी है, देखिए ये भी और ये भी, तो इतना फ़र्क हो जाता है धूप का, सेम मिट्टी है। इसके बाद यहाँ मैं आपको दिखा दूँ तो ये हैं हमारे टमाटर जो कि गर्मियों के लिए हमने लगाए हुए थे और अब आप देखिए इनमें टमाटर आने लगे हैं बहुत अच्छे। पौधों को हमने अच्छे से बांध रखा है, जो हमारे ये लकड़ी के, बांस की लकड़ी की जो स्टिक है इससे हमने बांध रखा है और टमाटर अब काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। आप यहाँ से देख ही सकते हैं कि टमाटर काफ़ी अच्छे लग गए हैं और ऊपर भी अभी फूल आते जा रहे हैं, टमाटर लगते जा रहे हैं। फिलिंग हमने एक बार कर दी थी, देख सकते हैं आप grow bag भरा हुआ है और पानी में हम हल्का मॉइस्चर मेंटेन कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा पानी नहीं दे रहे हैं, इस चीज़ का ध्यान रखें। और ऊपर से कुछ इस तरह से हैं टमाटर। लीफ माइनर के जो भी पत्ते थे हमने कल सारे पत्ते हटा दिए हैं। देखिए एक दो पत्ता यहाँ पर भी है, ये देखिए इस तरह से जो सारे पत्ते हैं लीफ माइनर के वो हमने काट कर हटा दिए हैं। और अब लीफ माइनर की प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि अब गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं तो लीफ माइनर अब नहीं आएगा। तो ये टमाटर का अपडेट है। इस तरफ आ जाते हैं तो यहाँ पे मैंने कल लगा दी है ओरिगेनो। तो ये जो आप देख रहे हैं तो ये ओरिगेनो हमने यहाँ पर लगा दी और बीज से ही हमने इसके पौधे तैयार किए थे, फिर इन पौधों को यहाँ ट्रांसफ़र कर दिया है। अक्सर ये क्या होता है, कुछ समय बाद ये पौधे मर जाते हैं, तो मुझे ओरिगेनो उगाने का पूरा अभी आइडिया नहीं है, मैं ट्राई कर रहा हूँ। सीजन में भी ये सर्दी में होता होगा लेकिन मुझे आइडिया नहीं है, तो अभी मेरे पौधे बन गए थे तो मैंने लगा दिया है। अगर आप में से किसी ने ओरिगेनो उगाई है तो ज़रूर बताएं, आ, बहुत अच्छा होगा, मुझे हेल्प मिल जाएगी। इसके बाद ये है हमारा अजवाइन का पत्ता। कुछ लोगों का कमेंट्स आया कि इसी के पत्ते को सुखा लीजिए तो ओरिगेनो बन जाएगा। ट्राई ज़रूर करूंगा मैं, बाकी इसे हार्वेस्टिंग के समय ज़रूर हार्वेस्ट करते हैं। पकौड़े बहुत अच्छे लगते हैं जैसा आप लोगों ने बताया था, तो पकौड़े खाए मुझे बहुत अच्छे लगे, बहुत अच्छी इससे खुशबू आती है। और ये एक ही पौधा है, इसकी कटिंग कर दी थी तो ये इतना बुसी बन गया है। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तो हमारे जो बैगन के पौधे हैं तो वो लगे हुए हैं। इनमें जो बैगन लग रहे हैं छोटे-छोटे, तो बैगन अभी आ रहे हैं, कुछ बड़े हो गए हैं तो इन्हें हम हार्वेस्ट कर लेंगे। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कुछ बड़े हो गए बैगन, इन्हें हम तोड़ लेंगे। और इस तरफ हमारे गेंदे के पौधे, तो ये देखिए एक ही गेंदे का पौधा है ये, और एक गेंदे के पौधे में कितने अच्छे साइड से सब ब्रांच आए हुए हैं। और जो पहले हमने गेंदा लगा दिया था तो उसमें आने लगे हैं फूल। ये देख सकते हैं हमारा पीला जो गेंदे का पौधा है तो इसमें फूल भी आ गए हैं और बहुत अच्छे फूल आ रहे हैं। नौ बाई नौ इंच के grow bag में ये लगा है, अच्छा चल रहा है। ये हमारा पुराना कड़ी पत्ते का पौधा है, एक काफ़ी पुराना है, चार पाँच साल पुराना है, ग्रोथ इसकी बिल्कुल नहीं हो रही है। अभी मैं नया कड़ी पत्ते का पौधा ले आया हूँ, उसे लगाऊंगा तो उसका पूरा कैसे आपको ट्रांसफ़र करना है कड़ी पत्ते के पौधे को, पूरा वीडियो पब्लिश होगा इसी चैनल पे। ये हमारा टमाटर जिसमें ढेर सारे टमाटर लगे थे, पिछली हार्वेस्टिंग में इससे काफ़ी टमाटर हमने तोड़ लिए हैं, वो हार्वेस्टिंग वीडियो ज़रूर देखिए, बहुत सारी सब्जियां वहाँ से हमने तोड़ी हैं। ये है हमारी पालक। अच्छा, पालक भी हमने सेम हार्वेस्टिंग के वीडियो में हार्वेस्ट की थी, लेकिन इसके पत्ते तोड़े थे, तो आप देख सकते हैं फिर से ये जो है इतनी बड़ी हो गई है और फिर पत्ते तोड़ने के लिए रेडी है। तो जब आप इस तरह से पत्ते तोड़कर पालक को हार्वेस्ट करेंगे तो ये बहुत जल्दी रेडी हो जाती है और बहुत ज़्यादा मतलब आपको हार्वेस्ट करने मिलेगी। और पूरी गर्मी में उगाऊंगा पालक को, तो मेरे साथ आप भी उगाएं पालक, बहुत अच्छी होती है, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। यहाँ पे एक ग्रीन बैगन, ग्रीन बैगन में एक दो तीन बैगन लगे हैं और ये पुराना पौधा है। इस तरफ हमने लाल भाजी और हरी भाजी लगाई है, मतलब चौलाई की भाजी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी थोड़ी थोड़ी भाजी के जो बीज हैं वो उग रहे हैं। यहाँ पे आप देखिए ध्यान से, तो ये पौधे उग रहे हैं, बहुत ही छोटे पौधे होते हैं। और ये लाल भाजी आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे इसके ये पौधे उग रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे है हमारा भरता बैगन, तो ये इस तरह से बैगन लगते हैं, यहाँ से बैगन तोड़ते हैं। यहाँ पे एक तुलसी का पौधा है। अब इस तरह से तुलसी के पौधे में जब ये फूल आ जाएं तो इसे काट दीजिए, वरना पौधा कमज़ोर हो जाएगा। यहाँ पे एक ये पौधा लगा हुआ है पोर्चुलुका का, इसमें इस तरह से आते हैं फूल और बहुत अच्छा लगता है। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तो ये एक टमाटर है और ये टमाटर है येलो, पीले कलर का ये टमाटर होगा। इस तरह से आप देखिए अब इसमें टमाटर आने लगे हैं और देखते हैं अब कैसे टमाटर बनते हैं। इसमें ये आए हुए हैं टमाटर, देखिए येलो ग्रेप्स जैसे ही इसमें टमाटर आ रहे हैं और इसका नाम येलो करंट है। देखते हैं अब इसमें कैसे टमाटर आते हैं। यहाँ पे देखिए हमारी फ्रेंच बीन्स, अब ये फ्रेंच बीन्स के पौधे अच्छे चल रहे हैं, थोड़ा सा पीलापन था तो हमने फिलिंग कर दी थी इस grow bag में, ऊपर से हमने मिट्टी फिल कर दी है जो कि गोबर की खाद से मिक्स करके हमने बनाई थी। यहाँ पे हमारी धनिया और धनिया की हार्वेस्टिंग स्टार्ट हो जाएगी इस बार से। यहाँ से हमने अभी धनिया हार्वेस्ट करना शुरू नहीं की, तो इस बार से इसे हार्वेस्ट करना स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पे हमने सेलेरी लगाई है, देखिए मैंने सेलेरी लगाई थी तो उसके ये पौधे अब उग रहे हैं, छोटे-छोटे पौधे हैं और एक ही जगह उग रहे हैं, यहाँ कुछ कम उगे हैं। तो सेलेरी आ, मैं लगाता हूँ तो गर्मी में हो जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पहले भी मैंने उगाई हुई है। इस तरफ आ जाएं तो यहाँ पे हमारी स्ट्रॉबेरी में फूल आ रहे हैं, लेकिन ये फूल फल में कन्वर्ट तो नहीं हो रहे हैं। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर ये छोटे-छोटे फूल आ रहे हैं और ये बीज से उगाई गई स्ट्रॉबेरी है। कुछ पत्ते इस तरह से सूख रहे हैं तो इन्हें मैं इस तरह से तोड़ देता हूँ। अच्छा, इसे मैंने यहाँ पर रख लिया है, ये सीढ़ी एरिया है।
और जो हमारी पुरानी स्ट्रॉबेरी के पौधे थे जहाँ से हमने स्ट्रॉबेरी तोड़ी भी हुई हैं, तो वो ये हैं। तो अभी इनमें भी देखिए कुछ खास ग्रोथ नहीं है और अगर गर्मियाँ सही रहीं, बहुत ज़्यादा हमने इन्हें गर्मी से बचा लिया तो पौधे बचेंगे, वरना ये ख़राब हो जाएंगे। तो ये थोड़ा सा रिस्क होता है स्ट्रॉबेरी के साथ। और यहाँ पर हमारा ये गुलाब पीले कलर वाला, ये हमारा लाल कलर वाला गुलाबी गुलाब, और ये जो आप देख रहे हैं इस गुलाब में मैंने फूल को छोड़ा हुआ था कि मैं इसके जो फूल हैं उनको बीज निकालूंगा। देखिए मैं आपको दिखा दूं, तो ये देख रहे हैं आप, ये बीज के लिए मैंने छोड़ा हुआ है और अब देखते हैं इसमें कब बीज बनते हैं, शायद ये रेडी होने वाला है। और मैंने एक वीडियो भी आपको जो है पब्लिश किया हुआ है जिसमें मैंने बताया है कि गुलाब की जो बड होती है उससे गुलाब नहीं उगाया जाता। वो फेक वीडियो है जो कि काफ़ी यूट्यूब में चल रहे हैं। उसी वीडियो के लिए मैंने जो है बीज बनाने के लिए यह गुलाब के फूल छोड़े थे। तो अब उसके जब बीज बनेंगे तब मैं आपको दिखाऊंगा कि बीज से कैसे गुलाब उगाया जाता है। फ़िलहाल मैं ट्रायल कर रहा हूँ, देखता हूँ सक्सेस होता हूँ कि नहीं। लेकिन सबसे अगर आप अच्छी मेथड की बात करें तो वो है कटिंग से गुलाब के पौधे को उगाना। कटिंग से आप उगाइए, बेस्ट मेथड होती है और हमेशा आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बाकी बीज से और जो फूल से तो होता ही नहीं है गुलाब, बीज से हो सकता है अगर आपको अच्छे क्वालिटी के बीज मिल जाते हैं तो। ये हमारे दो बैगन, और ये जो बैगन है ये इस तरह से लंबे वाले वाइट बैगन हैं और ये काफ़ी अच्छे लगते हैं, आप देख सकते हैं, और ढेर सारे लगते हैं। तो यहाँ पे कुछ ये बैगन अभी लगे हुए हैं। आ, लास्ट हार्वेस्टिंग में हमने यहाँ से बैगन तोड़े हुए थे, तो अभी जितने ये छोटे बैगन हैं, एक्चुअली इनमें बहुत ज़्यादा स्पाइडर माइट आया हुआ है, तो हमने इन्हें यहाँ पे ले आए हैं, फुल सनलाइट में रखा हुआ है ताकि ये थोड़ा सा दूर हो जाए। इसकी केयर करेंगे, पत्तियों को थोड़ा सा आ, कम करेंगे, नीम ऑयल का स्प्रे करेंगे। जब ये सही हो जाएंगे तो इन्हें अपनी पुरानी जगह पर रख देंगे। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तो ये ऑस्ट्रीपियम करके एक फूल है और ये देख सकते हैं, देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। विंटर में ये होता है और मैंने सर्दियों में लगाया था। मिक्स कलर के ये जो सीड हैं अवेलेबल हैं वेबसाइट पर, और इसे लगाए हुए लगभग दो महीने से ज़्यादा का समय हो गया है, तब जाकर इसमें फूल आना शुरू हुए हैं। कल ही हमने इसमें बर्मी कंपोस्ट और जो है मिट्टी की फिलिंग कर दी है, नीचे आप देख सकते हैं। और जब ये फूल आते हैं तो बहुत सुंदर लगते हैं। ये देखिए आप, किस किस को ये फूल पसंद आया अभी के अभी कमेंट्स कर दीजिए और इस बात पर वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। मैंने पहली बार इस तरह के फूल उगाए हैं और मुझे बहुत अच्छे लगे हैं। फूल मैं कम उगाता हूँ, लेकिन जब इतने अच्छे फूल हों तो मन ललचा ही जाता है और फिर मुझे बहुत पसंद आए। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तो ये रेननकुलस लगे हुए हैं, रेननकुलस के फूल हैं और रेननकुलस की बल्ब से मैंने उगाए हुए थे, तो यहाँ पे ये रेननकुलस हैं और ये भी बहुत सुंदर लगते हैं देखने में और बिल्कुल गुलाब की तरह होता है ये फूल, देखिए, और बहुत ही अच्छा लगता है। ये देखिए, ये भी मिक्स कलर है, लाल है, गुलाबी है, सफ़ेद है, तो ये भी मिक्स कलर के फूल हैं।
इस तरफ है हमारी अजवाइन। अब ये अजवाइन कौन सी है जो मसाले में हम अजवाइन यूज करते हैं, ये वो वाली अजवाइन है। फूल आए हुए हैं और अजवाइन कहीं बन रही होगी तो मैं आपको दिखा दूंगा। अजवाइन ये देखिए इस तरह से फूल आते हैं, अभी अजवाइन ज़्यादा दिख नहीं रही मुझे, तो ये अजवाइन का अपडेट है। यहाँ एक मैंने फ्लावर बल्ब लगाए हुए थे तो उससे आने लगे हैं ये फूल जो आप ये सामने देख रहे हैं। ये इसी तरह से खिलती जाती है और होते जाते हैं। अभी मुझे इसका नाम नहीं पता, नाम का टैग मैंने लगाया तो था लेकिन मुझे अभी, हाँ ये है, ये है ऑरिन ओरिंथोग्लमस करके कुछ नाम है इसका, और ये बहुत सुंदर लगता है। ऐसा अगर आप देखेंगे तो बहुत ही सुंदर है। और मुझे लग रहा है कि इस तरह के देखिए एक यहाँ से निकल रहा है तो यहाँ से आएगा, फिर एक यहाँ से ये निकल रहा है तो यहाँ से फूल आएगा, तो ढेर सारे फूल इसमें आने वाले हैं। काफ़ी सुंदर है। अभी एक खिला था, अभी देखिए दो तीन और खिल गए, तो ये खिलता जाएगा और बड़ा होता जाएगा। तो ये बल्ब काफ़ी दिन से लगी हुई थी, अब इसमें फूल आ गए हैं। सामने वो ललटेना आप देख रहे हैं। और यहाँ पे है हमारा वाटरमेलन। अब इस वाटरमेलन में ये अंदर से येलो निकलेगा, इसमें अभी फूल आना शुरू हुए हैं। ये देख सकते हैं आप, मेल फूल आया हुआ है, फीमेल फूल अभी कहीं नहीं दिख रहे हैं और पौधे उतने अच्छे नहीं हैं, थोड़े से कमज़ोर हैं। देखते हैं अब यहाँ से वाटरमेलन मिल पाता है कि नहीं, और मिलेगा तो बिल्कुल आपको अपडेट मिलेगा उस चीज़ का। इनकी बेल को हम इसी तरह से आगे पीछे कर रहे हैं, इसी grow bag में फैलाना है क्योंकि मचान नहीं बनाई है, गर्मी बर्दाश्त नहीं करते ये, और बहुत ज़्यादा पत्ते सॉफ्ट होते हैं तो कीड़े बहुत लगते हैं इनमें, ये बड़ी प्रॉब्लम है। और देखते हैं अब कहीं अगर इसमें मिल पाते हैं इस साल हमें वाटरमेलन तो ज़रूर अपडेट आपको मिलेगा इसका। इस तरफ आप देख रहे हैं तो ये है हमारी चुकंदर जो कि हमने पौधे बनाकर लगाई हुई है। अब देखिए जो हमने पौधे लगाए थे तो वो अच्छे से चल गए हैं और ये सारी चुकंदर अब आप देख सकते हैं कितनी घनी है, क्योंकि हमने घने ही पौधे लगाए हैं, लगभग चार चार, दो दो चार चार इंच के दूरी पर लगाए हैं। अब ये चुकंदर से आप क्या कर सकते हैं, इसकी ये पत्तियां भी खाई जा सकती हैं और बाद में आपको चुकंदर भी निकालने को मिलेगी। तो अगर आप चुकंदर लगाते हैं, बीज से पौधे बनाने में दिक्कत होती है, मतलब कि बीज पूरे नहीं उगते, तो उनको सीडलिंग ट्रे में पहले पौधे बना लें, फिर इस तरह से उन्हें लगा दें, तो एक ही grow bag में ढेर सारी चुकंदर आपको मिल जाएगी और बड़े आसानी से अच्छे से ग्रो हो जाएगी। ये हमारी पुरानी धनिया हार्वेस्ट कर ली है, रीग्रो उतनी अच्छी नहीं हो रही है क्योंकि गर्मियाँ तेज़ हैं। दो ये बैगन हैं और ये पर्पल कलर के, पर्पल वेरीगेट जो बैगन होगा उस कलर के ये बैगन होंगे। और अभी आप देख सकते हैं कि इनमें यहाँ से फूल आना शुरू हो गए हैं। ये देखिए ये आ रहा है फूल, तो फूल आना शुरू हो गए हैं इनमें। ये है हमारी धनिया जो कि हमने लगाई थी बीज से और अभी इसके पौधे बढ़ना शुरू हुए हैं। और धनिया में क्या हो रहा है कि अभी ना मक्खी बहुत लगी हुई है, तो इससे ये येलो हो रही है, आप देख सकते हैं इस तरह से। तो ये इसके लिए नीम ऑयल का स्प्रे मैं करूँगा। अभी मौसम थोड़ा चेंज हो रहा है, बारिश वाला मौसम है, यहाँ पर हल्की हल्की बूंदाबांदी भी हो रही है। यहाँ पे ये लाल भिंडी, लाल भिंडी काफ़ी स्लो बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा स्पीड से नहीं बढ़ रही है और अभी इसमें भी आने लगे हैं फूल, पौधे कमज़ोर हैं लेकिन हम ले लेंगे, इन फूल को नहीं हटाएंगे क्योंकि ये अभी ठीक है, ओके ओके है। मैं सेटिस्फाई नहीं हूँ इसके रिजल्ट से, पता नहीं क्यों नहीं बढ़ रही है, धूप की थोड़ी कमी थी। इसके बाद यहाँ पे है हमारी फ्रेंच बीन्स, जो कि बीज हमने जर्मिनेट करके लगाई थी, तो अभी ठीक चल रही है, अभी इसमें फूल आना शुरू हो जाएंगे। इस तरफ है हमारी गाजर, और गाजर की जो ये करूडा वैरायटी है, ये देख सकते हैं छोटी होती है और हर बार हम यहाँ से पाँच छः पाँच छः गाजर निकालते हैं। लास्ट टाइम भी हमने यहाँ से काफ़ी जो गाजर निकाली हुई है, इस तरह से लगी हुई है, आप देख सकते हैं। और ये 24 बाई 9 इंच का जियो फैब्रिक grow bag है, इसमें आप लगाइए तो आपको ढेर सारी गाजर मिलेगी। अभी काफ़ी गाजर लगी हुई है, आगे चल के हमें यहाँ से काफ़ी गाजर मिलने वाली है। ये हैं मिर्च के पौधे। अब मिर्च के पौधे में क्या हो रहा था, लीफ कर्ल बहुत ज़्यादा आ गया था, तो हमने इसकी बिल्कुल बेस से प्रूनिंग कर दी है। अब देखिए इस तरह से इसमें जो है न्यू ग्रोथ जो है स्टार्ट हो गई है। अगर इस बार की ग्रोथ में ये पत्ते सही हो जाएंगे तो हम रखेंगे, वरना हमें इन पौधों को हटाना होगा। और वहाँ पे दो टमाटर के पौधे देख रहे हैं आप, उन्हें भी मैंने कल लगाया है। और यहाँ पे हमने लगाई है धनिया। अब इस धनिया में खासियत क्या है, इस धनिया के बीज को हमने जर्मिनेट करके लगाया है और ये देखिए यहाँ से ये निकलने भी लगा, एक धनिया यहाँ, एक धनिया यहाँ, एक धनिया यहाँ, और कुछ यहाँ से एक धनिया यहाँ से निकल रही है। तो इन बीज को मैंने अंकुरित करके लगाया था। बहुत ही फास्ट मेथड है, पाँच दिन में ही बीज अंकुरित हो जाते हैं। वीडियो चैनल पे पब्लिश है कि कैसे आप सिर्फ पाँच दिन में ही धनिया के बीज उगाकर उन्हें लगा सकते हैं, वह वीडियो आप ज़रूर देख लें। इसके बाद यहाँ पे है लीक। अब इस लीक में क्या हो रहा है कि लीक हो गई है हार्वेस्टिंग के लिए रेडी, और हर बार की हार्वेस्टिंग में हम इसे भूल जाते हैं। तो ये देख लीजिए नीचे इसके बेस में कुछ इस तरह से बन गई है। तो मेरे हिसाब से तो अब ये रेडी है, लेकिन आ, इसको हार्वेस्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो मुझे लग रहा है कि हमें नॉर्मली इसको हार्वेस्ट करना पड़ेगा। लेकिन देखते हैं कल या परसों फिर से जो है हार्वेस्टिंग होगी, तब इसको ज़रूर हार्वेस्ट कर लेंगे। और लीक का कैसे खाने में इस्तेमाल करते हैं वो भी नहीं पता, तो अगर आपको किसी, आप में से किसी को पता है तो ज़रूर बताएं। अगर आपने लीक, लीक्स बोलते हैं इसको, कुछ लोग लीक बोलते हैं, कुछ लीक्स बोलते हैं, तो बताइए ज़रूर कि इसे कैसे हम खाने में इस्तेमाल करें। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तो ये 24 बाई 24 इंच का बड़ा grow bag है। इस grow bag में लगा है ये पपाया का पौधा। पपीते में फूल तो आ रहे हैं लेकिन अभी फल नहीं बन रहे हैं, आप देख सकते हैं फूल आ रहे हैं। अब उम्मीद है कि इस गर्मी में इसमें ज़रूर फल बनेंगे, देखते हैं क्या होता है। इस तरफ एक लगा रखा हुआ है हमारा बॉटल में लगा हुआ पुदीना, ये जो आप देख रहे हैं, तो इसकी हमने कर दी थी प्रूनिंग, और प्रूनिंग करने के बाद अब इसमें आने लगी है न्यू ग्रोथ। तो यहाँ से अपडेट हो गया हमारा एक गुड़हल का है फूल जो देख लीजिए आप, देखिए इस तरह से ये खिला है और काफ़ी सुंदर लगता है देखने में। तो इस गुड़हल को मैंने grow bag में ही लगा रखा है। इसके बाद यहाँ से आ जाएँ तो ये हमारी लेमन ग्रास है, ये मेहंदी का पौधा है, नीचे एलोवेरा रखे हुए हैं। यहाँ पे ये बारहमासी नींबू है और इसमें लग रहे हैं ढेर सारे नींबू, बहुत अच्छे नींबू आ रहे हैं। और इस तरफ आप देखेंगे तो ये है हमारा आ, पुदीना। अब आप देखिए कितना अच्छा पुदीना है, इसकी कटिंग कर दी थी हमने। कटिंग करने के बाद अच्छे से चल गया है और इसकी कटिंग जो लगाई थी वो ये है, तो ये भी अच्छे से चल गई है। तो पुदीना अभी बहुत आसानी से हो जाएगा गर्मी में। आप चाहें तो वीडियो देख लें, मेरे दो तीन वीडियो पब्लिश किए हैं मैंने कि पुदीना की केयर कैसे करें, गर्म पानी में कैसे लगाएं। इसी पुदीना की प्रूनिंग भी की थी, फिर वर्मी कंपोस्ट दिया था जब इसका ये इतनी अच्छी ग्रोथ हो गई है। ये लगी हुई है मूली, और कुछ लोग कमेंट्स कर रहे थे कि मूली अभी लगाएं कि नहीं। देखिए मैंने तो अभी लगा दी है, अब मैं नहीं लगा रहा हूँ क्योंकि गर्मी में ये होती नहीं है। तो मेरा ये लास्ट बैच है जो मैं हार्वेस्ट कर रहा हूँ। अगर आपको लगाना है तो अभी लास्ट टाइम है, लगा के ट्राई कर सकते हैं। अगर मौसम सही रहा तो आपको एक बार हार्वेस्टिंग मिल जाएगी। ये है हमारा सनफ्लावर, सूरजमुखी का पौधा है जो कि लंबी वाली वैरायटी है, टॉल वैरायटी है, और एक पौधा मैंने यहाँ लगाया है। इसके बाद जो पहले हमने सूरजमुखी के पौधे लगा दिए थे वो ये हैं, आप देख सकते हैं। एक ये पौधा है, एक ये पौधा है, दोनों ही अच्छे से चल रहे हैं। इस पौधे में कल हमने फिलिंग की थी। अब आप लोग बोल रहे होंगे कि फिलिंग क्या होती है, तो देख लीजिए ऐसी होती है फिलिंग। ये जो मिट्टी है, यही मिट्टी को हम डाल देते हैं जो कि पूरी तरह से गोबर की खाद और दूसरी चीज़ों से मिक्स होती है, और इस तरह से की जाती है फिलिंग। तो जो grow bag खाली होता है उसी को भर देने के जो मेथड है उसे ही बोलते हैं फिलिंग। तो इस तरह से हमने फिलिंग कर दी यहाँ पर। अब ये जो grow bag आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये देखिए ये grow bag है 18 बाई 18 इंच का grow bag. इसमें लगाएंगे हम कड़ी पत्ता का जो नया मैं पौधा लेकर आया हूँ उसे। अभी मैं ट्रांसफ़र नहीं कर रहा हूँ, अभी मैंने उसे रख दिया है ताकि वो थोड़ा सा सेट हो जाए। अभी मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो में पौधा मैं कैसा लेकर आया हूँ, कैसा है वो और कैसे उसे रखा है ताकि वो सेट हो जाए हमारे इस माहौल में। ये है हमारी तोरई है या गिलकी है, ये है हमारी गिलकी। तो गिलकी के पौधे हैं ये, और गिलकी के पौधों में आने लगे हैं फल। देखिए ये वाला देखा था मैंने, तो ये गिलकी लग रही है, बेल ऊपर जा रही है अभी, फिर आगे चल के ढेर सारी गिलकी लगेंगी इसमें। यहाँ पे हमारी खीरा है ये, और आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ये छोटी खीरा, इसके बाद देखिए साइड में बड़ी खीरा, लाइट ग्रीन कलर की ये खीरा है। अभी तो ये ग्रीन ही दिख रही है, देखते हैं लाइट ग्रीन कब होती है। और बड़ी ये हो गई है, छोटी ये है, छोटे छोटे फल ढेर सारे लगे हुए हैं और इस तरह से आ रहे हैं, और अब बेल भी ऊपर पहुंचने वाली है। तो खीरा का ये अपडेट है। इस समय देखिए हमने इनकी हल्की सी गुड़ाई कर दी थी, थोड़ी सी नमी ज़्यादा हो रही थी, मॉइस्चर उड़ नहीं पा रहा था, तो इस तरह से हमने गुड़ाई कर दी है और इन्हीं की मिट्टी को ऊपर जो है फैला दिया है। ये वीडियो मैं मंडे को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, संडे में ये सब काम हुआ है तो संडे में garden tour का वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाया। कुछ ही मिर्च के पौधे हैं, ज़्यादातर में लीफ कर्ल आया हुआ है तो अच्छे नहीं हैं। और ये है हमारा मस्क मेलन। अब मस्क मेलन में क्या हो रहा है, मस्क मेलन में आने लगे हैं आ, फीमेल फूल। कहाँ आ रहे हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। कल हमने यहीं पर देखा था और उसमें मैंने हैंड पॉलिनेशन भी किया हुआ है। ये है देखिए, कल मैंने इसमें हैंड पॉलिनेशन किया है और अब ये अगर सक्सेस रहा तो मेरे हिसाब से तो सक्सेस हो गया, क्योंकि ये बड़ा हो गया, डबल साइज हो गया है। और यहाँ से ये मस्क मेलन बड़ा होगा और आगे चल के मुझे लगभग एक महीने में यहाँ से मस्क मेलन मिलने चाहिए। और ये पौधे लगे हैं, तीन ही पौधे हैं, उसकी बेल इतनी बड़ी हो गई है। ऐसे ही हमने बेल को यहाँ घुमा घुमा के इसमें बना दिया है। तीन फाइट तीन फीट बाई तीन फीट का ये रेक्टेंगुलर grow bag है और ये फ्रेम लोहे का हमने खुद बनवाया है। अगर आप लेंगे तो आपको पीवीसी फ्रेम के साथ आएगा। कुछ हमने ऑर्नामेंटल सनफ्लावर लगा दिए हैं जो सूरजमुखी होते हैं, छोटे होंगे ये, गुलदस्ते वगैरह में यूज होते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं देखने में। इसके बीज नए आए हुए हैं वेबसाइट organic बाज़ार डॉट नेट पर, तो आप न्यू लिस्टिंग में जाकर देख सकते हैं, इनके बीज आपको मिल जाएंगे। और एक किट भी लॉन्च हुई है समर वेजिटेबल की, जो कि बिगनर्स के लिए है, इजी टू ग्रो फिफ्टीन। वहाँ पर समर वेजिटेबल हमने लिस्ट की हैं, तो उनको आप भी परचेस कर सकते हैं अगर आपने अभी समर वेजिटेबल लगाना शुरू नहीं किया है तो। ये है हमारी लेटस, लेटस रेड रोज़ और उसके पौधे हैं, तो अभी हार्वेस्टिंग हो गई है तो नीचे से खाली खाली दिख रहे हैं। ये है हमारी फूट कचरी, और फूट कचरी के देखिए एक दो तीन चार पौधे, पांचवा पौधा तो ख़राब हो गया है तो चार पौधे चल रहे हैं। ये है हमारी जुकिनी, और कुछ लोग पूछ रहे थे जुकनी अभी लगा सकते हैं, तो बिल्कुल अभी समय है, जुकनी लगाई जा सकती है। और देखिए ये मधुमक्खी अंदर बैठी हुई है, इस तरह से आती हैं और पॉलिनेशन काफ़ी कुछ हो जाता है। बाकी जिस पौधे में पॉलिनेशन नहीं होता तो वो ख़राब भी बहुत होती हैं, तो ये थोड़ा सा है इनके साथ। ऊपर आप देख रहे हैं चेरी टमाटर हैं, चेरी टमाटर ढेर सारे लग रहे हैं। पौधे थोड़े से कमज़ोर हैं क्योंकि लीफ माइनर बहुत है उसमें, और लीफ माइनर नीम ऑयल से कंट्रोल नहीं होता है। मैंने बहुत स्प्रे किया है क्योंकि उसकी पत्ती के अंदर होता है, फिर पत्तियां ही तोड़नी पड़ती हैं तभी वो हटता है। ये देखिए पूरी पत्ती झुलस जाती है इस तरह से, तो ये एक परेशानी है। अगर आप organic gardening करते हैं तो थोड़ा सा आपको ये चीज़ देखनी पड़ेगी और फिर ये बड़ा दुख होता है, लेकिन कुछ कर नहीं सकते इसका। तो इनको हटाते हैं तोड़ तोड़ के, इस तरफ आ जाते हैं, यहाँ का कुछ चीज़ें देख लेते हैं। तो करेले, छोटे वाले करेले, इनमें भी देखिए मिट्टी को इन करेले पे आ, हमने फैला दिया है। यहाँ से जो एक्स्ट्रा पत्ते थे और जो एक्स्ट्रा ग्रोथ थी वो हटा दी है। कैसी एक्स्ट्रा ग्रोथ देखिए, जैसे ये है, ये आपको नहीं रखनी है, यहाँ नीचे बिल्कुल भी नहीं रखनी है, नीचे से हटा देनी है, ऊपर से रखेंगे। और इन करेले में अभी देखिए करेले आने लगे हैं, ये आप देख सकते हैं, ये करेला बन रहा है यहाँ पर, यहाँ पे ये करेला बन रहा है। तो ये छोटे वाले करेले होंगे, गोल करेले होंगे, चूचू के नाम से मिल जाएंगे आपको ये छोटा करेला। और ये देख सकते हैं, ये लंबा वाला करेला है। लंबे वाले करेले के फूल भी लंबे होते हैं। अब देखिए इस समय आप इसमें हैंड पॉलिनेशन कर सकते हैं। आ, मैं आपको एक छोटा सा तरीका बता देता हूँ। देखिए ये ले लिया हमने एक फूल और एक मिनट मैं राइट हैंड से ट्राई करता हूँ। अब ये फूल जब हमने लिया तो इसका आपको देखिए ये इसके फूल के अंदर होते हैं पॉलन, ये पीले पीले कलर के, तो इनको आपको यहाँ पर लगा देना है। और इस तरह से दोनों हाथ से पकड़ा जाता है। मैं एक हाथ से अभी कैमरा लिया हुआ हूँ। तो देखिए इस तरह से हम इसमें इस तरह से इसके फूलों को लगा देंगे। तो ये ये हो गया आपका हैंड पॉलिनेशन। अब ये क्या है, ये करेला आपका होने लगेगा बड़ा। दो तीन एक फूल तोड़ लेंगे तो दो तीन आप फीमेल फूल को पॉलिनेट कर सकते हैं इस तरह से। तो ये बड़ा आसान है, आप चाहें तो कर लीजिए, बाकी करेले में प्रॉब्लम नहीं होती, ज़्यादातर करेले तो पॉलिनेट हो ही जाते हैं। बाकी लौकी, गिलकी और कद्दू में बड़ी ज़रूरत होती है, तो लौकी और कद्दू में हैंड पॉलिनेशन करना बहुत ज़रूरी। देखिए इसमें भी आप इजीली कर सकते हैं, तो बहुत अच्छा फिर आपको रिजल्ट मिलेगा। आपके जो करेले में फूल आ रहे हैं, फीमेल फूल, वो ख़राब नहीं होंगे। तो इनकी आप नीचे अच्छे से देख लीजिए, कुछ इस तरह से हमने केयर की हुई है। गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है, ये इंपॉर्टेंट काम है। आप अगर स्किप कर देते हैं तो बिल्कुल स्किप ना करें, गुड़ाई ज़रूर करें। अच्छा, इस तरफ आ जाते हैं। यहाँ पे पाइनएप्पल का अपडेट है, तो पाइनएप्पल होने लगा है अब बड़ा। और इसके साइड में आप देख रहे हैं कुछ इस तरह से फूल फूल आते हैं, जैसे ये देख रहे हैं आप, ये हल्का सा निकल रहा है। तो ये पहले पर्पल कलर के थे, अब देखिए इस तरह से हो गए हैं, कलर चेंज हो गया, सूख गए हैं मे बी। और अब ये बड़ा हो रहा है और ऊपर से फिर इसमें पत्तियाँ जैसी बनेंगी और नीचे बन जाएगा पाइनएप्पल। तो ये बहुत अच्छा है। अभी बड़े होने में तो लगभग दो महीना ले लेगा। लास्ट ईयर यहाँ से मिला था, एक पाइनएप्पल यहाँ लगा हुआ है। ये जो पाइनएप्पल है वो मैं बाज़ार से पाइनएप्पल लेकर आया था, उसी से लगाया। देखते हैं अब इसमें कब मिलते हैं हमें तोड़ने के लिए पाइनएप्पल। ऑर्नामेंटल चिली है ये। अब इसमें क्या है देखिए कितने सारे फूल आए हुए हैं, इतने सारे फूल हैं, लेकिन इसमें भी ये देखिए कुछ प्रॉब्लम हो रही है। तो देखते हैं पौधे बच पाते हैं कि नहीं। इनमें रोग बहुत आते हैं। मिर्च के साथ ये है कि मिर्च को उगाना बड़ा टफ होता है, बहुत ज़्यादा इसमें रोग आते हैं। इस तरफ आपको दिखा दें तो ये चेरी टमाटर की हमने जो कटिंग लगाई थी, तो कटिंग से जो चेरी टमाटर हैं वो अब लगने लगे हैं, ये देख सकते हैं आप। और जो कुछ पत्तियां ख़राब हो रही हैं हम उन्हें इस तरह से हटा देंगे और बाकी के ठीक है, चल रहा है पौधा सही से। और ये इस तरह से इनमें जो है ये देखिए इस तरह से इतनी पत्तियां ख़राब थी हटा दी हैं, तो ये टमाटर इसमें लग रहे हैं। और ये कटिंग से लगाया है तो बहुत जल्दी इनने जो है फ्रूटिंग स्टार्ट कर दी, क्योंकि इसमें ऑलरेडी फ्लावरिंग हार्मोन पहले से बन रहे थे। तो ये फ़ायदा हो जाता है अगर आप कटिंग से पौधा उगाना चाहते हैं तो उसका वीडियो देख लें, चैनल पे पब्लिश है, आप देख सकते हैं।
यहाँ पे हमारी जो अमेरिकन ब्लैक कुकुम्बर है उसके आपको कुछ मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे ये कुछ फल लगे हुए हैं, मतलब कुछ खीरा लगी हुई है और आप देखिए कितनी ज़्यादा लगती है। यहाँ से आप देख सकते हैं, देखिए ये है एक दो तीन चार, नीचे एक पाँच छः सात आठ, पीछे आप देखिए गुच्छों में लगी हुई है। यहाँ पे आप देखिए तो ये लगी हुई है और इसका जो ये साइज़ है ये आपको तोड़ लेना है। इसके बाद ये तैयार हो गई है हार्वेस्टिंग के लिए। इस साइज़ में आप तोड़ सकते हैं इजीली, ये हार्वेस्टिंग के लिए रेडी है, क्योंकि फिर ये पौधे बढ़ते जाएंगे। तो हमने क्या किया है, इनको एक साइड कर दिया है। अब जैसे ये बेल थी तो ये बेल ऊपर के लिए भेजना था हमें, तो सीधा एक रस्सी बांधनी थी यहाँ से, लेकिन वो नहीं बांध पाए तो हमने इसको इस तरफ कर दिया है ताकि ये क्रीपर हमने मंकी नेट बांध रखी तो ये मंकी नेट में यहाँ से ऊपर चली जाएगी और फिर फैल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं रहेगा उसको। और यहाँ भी आप देखिए बहुत अच्छी ये लगी हुई है। ये कुकुम्बर अमेरिकन ब्लैक के नाम से मिलेगी आपको, बहुत ज़्यादा फ्रूटिंग होती है, बहुत ही अच्छी वैरायटी है। मैंने भी फर्स्ट टाइम ट्राई की है और बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है मुझे। और देखते हैं अब आगे और कैसा रिजल्ट मिलता है, कितना हमें अच्छा इससे आ, आ, मतलब आ, कुकुम्बर मिलती है। बाकी ये जो क्लिप आप देख रहे हैं, ये देखिए प्लांट सपोर्ट क्लिप हैं ये, और ये आ, वेबसाइट पर आ गई हैं, आप इन्हें ले सकते हैं। इस तरह से ये फंस जाती हैं, ये निकल भी जाती हैं। मैं अभी आपको दिखाऊंगा, यहाँ से नहीं निकाल रहा हूँ वरना ये ख़राब हो जाएगा। तो इस तरह से ये निकल भी जाती है। अगर मैं इसको, ये नहीं निकल रही है तो मे बी दोनों हाथों की ज़रूरत पड़ यहाँ पर पड़ने वाली है। तो ये कुकुम्बर का अपडेट है, आगे दिखाते हैं आपको। ये है हमारी प्याज, और अब इसके अंदर बन रही है प्याज। कैसे बन रही है मैं आपको दिखा दूं। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे जो आप ये देख रहे हैं ये प्याज बन रही है यहाँ पर। आ, हाँ ये देखिए, तो ये ढेर सारी प्याज यहाँ पर आ रही है। तीन बाई तीन फीट का एक grow bag है। ये grow bag की मैं बात कर रहा था कि अब जब आप हमारे यहाँ से grow bag लेंगे, मतलब organic बाज़ार डॉट नेट से, तो आपको इस तरह से grow bag मिलेंगे जो इस तरह से पीवीसी फ्रेम के साथ आते हैं। बहुत अच्छे grow bag होते हैं। इसमें आप देखिए हमने ढेर सारी आ, प्याज लगा रखी है और ये अच्छे से हो भी रही है। तो अगर आप खुद की organic प्याज उगाना चाहते हैं तो इस तरह के grow bag बहुत अच्छे होते हैं। साथ में खीरा या दूसरी चीज़ भी उगा सकते हैं। यहाँ देखिए एक धनिया का पौधा हो गया है तो कितना अच्छा हो रहा है, तो बहुत अच्छा है। और यहाँ से कुकुम्बर भी बहुत अच्छी दिख रही है। ये है हमारा ड्रैगन fruit. अब ड्रैगन fruit में आप देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ है और ऊपर आप देखिए एक बार, बहुत ही सुंदर है, बहुत ही सुंदर ग्रोथ आई हुई है, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। और अभी मैं इसकी प्रूनिंग नहीं करूंगा क्योंकि इसकी जैसे ही हम यहाँ से प्रूनिंग करेंगे उसके दो हफ्ते बाद ही इसमें fruit लगने लगेंगे। तो वो मैं करूँगा मई के समय में, ताकि जून से इसमें फ्रूटिंग होने लगे। जून से दिसंबर तक होती है फ्रूटिंग ड्रैगन fruit में, तब हम लेंगे। अभी हमने क्या किया है, जो इसकी नीचे वाली ग्रोथ थी नीचे जो इसकी ग्रोथ होती है यहाँ से उनको हटा दिया है, क्योंकि उनको नहीं रखना है, ताकि जो पौधा है अपनी सारी एनर्जी ऊपर की तरफ आपको ले जा सके और ऊपर से नीचे की तरफ इसकी ब्रांच आएंगी तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये है हमारा सफ़ेद वाला करेला, वाइट लिखा भी है पीछे देखिए, वाइट बिटर गार्ड लॉन्ग। और धूप ना मिलने से बढ़ नहीं पाए थे पौधे, अभी बढ़ना शुरू हुए हैं, तो अभी ऊपर की तरफ चलें, देखते हैं अब कब मिलेंगे यहाँ से करेले। ये है हमारा तोरई रिजिट गार्ड, ये देखिए तोरई में अब आने लगे हैं फल, तो ये तोरई का है। अच्छा एक और ख़ास चीज़ कद्दू में भी आ गया है, ये देखिए, तो कद्दू में आ गया है ये फीमेल फूल। अब हमें करना पड़ेगा इसे पॉलीनेट, और पॉलीनेट करने के लिए नहीं दिख रहे हैं मुझे मेल फूल। अब मैं क्या करूँगा, तो अब मैं क्या करूँगा, जो हमारे यहाँ कद्दू वर्गीय दूसरी सब्जियाँ हैं जैसे कि जुकिनी, जुकिनी के फूल को मैं लूँगा उसका और यहाँ पे कर दूँगा पॉलिनेशन उसके आ, मेल फूल से। सक्सेस हो जाता है, मैंने ट्राई किया हुआ है, कद्दू के फूल से जुकनी में किया था तो सक्सेस हो गया था। तो ये कद्दू है, कद्दू के भी दो पौधे लगाए हुए हैं, दोनों अच्छे चल रहे हैं और ठीक है। अब फूल आ रहे हैं तो कद्दू भी जल्दी मिलेंगे। यहाँ पे हमारी लौकी लगी हुई है तो लौकी भी ठीक चल रही हैं। अब इनकी बेल ऊपर अब पहुँची है तो यहाँ से अब बेल ऊपर पहुँची है तो अब यहाँ से बढ़ेगी और आगे चल के मिलेंगी लौकी। एक कद्दू का फूल यहाँ भी आ रहा है, ये देख लीजिए, खिला नहीं है, कल खिलेगा, कल कर देंगे पॉलिनेशन वहाँ पर। यहाँ पे अब आप बात करते हैं तो ये grow bag खाली है, इसमें लगाएंगे हम भिंडी। तो अभी इसको खाली रखा है, थोड़ी मिट्टी को अच्छा धूप लगा रहे हैं और भिंडी लगाएंगे इसमें। इसके बाद यहाँ पे एक हमने जो पौधा बनाया था चेरी टमाटर का नया, तो वो मैंने लगा दिया है। इसका मैं ट्रायल कर रहा हूँ कि अगर हम मार्च में टमाटर लगाते हैं तो कब तक मिलेगा हमें। तो देखिए फूल तो इसमें आने लगे हैं, अब देखते हैं कब तक चलेगा। ये पुराने पौधे हैं, इसमें न्यू ग्रोथ हो जाती है, बाकी ऊपर से कमज़ोर है तो सोच रहा हूँ कि इसे हटा दूँ और नया पौधा एक और रखा है इस तरह का लगा दूँ। ये हमारी बरबटी के पौधे हैं, तो बरबटी के पौधे अभी ठीक चल रहे हैं, अभी इनने ग्रोथ लेना शुरू की है, शायद अब बरबटी इनमें आएगी, देखते हैं बरबटी अब कब लगती है। बाकी यहाँ पे लगे हैं बैगन, तो ये ग्रीन बैगन ये बहुत ज़्यादा लगते हैं, ये वाले जो बैगन हैं ये बहुत ज़्यादा लगते हैं। और बाकी ये सीडलेस ब्रिंजल हैं। इस तरफ आ जाएं तो यहाँ पे कुछ टमाटर थे हमारे। अब इन टमाटर में क्या हो रहा था, इन टमाटर में आ गई थी न्यू ग्रोथ। अब न्यू ग्रोथ आ रही थी तो हमने इस तरह से पुराने जो भी टमाटर के स्टेम थे उन्हें काट दिया है, इस तरह से न्यू ग्रोथ रखी है ताकि इनमें फिर से होने लगे फ्रूटिंग। तो ये देखिए इस तरह से हमने टमाटर की कल ही इसकी सारी प्रूनिंग कर दी है हमने। और यहाँ पे भी इसकी न्यू ग्रोथ अच्छी है, यहाँ पर भी इसकी न्यू ग्रोथ अच्छी है और यहाँ पर भी न्यू ग्रोथ अच्छी है। इस तरह से ये टमाटर होता है, ये देख सकते हैं आप। तो पुराने स्टेम को हटा दिया है, नए स्टेम को हमने रखा हुआ है।
ये है हमारी सौंफ। सौंफ जो कि हम खाने में इस्तेमाल करते हैं और अभी पकने लगी है। इस तरह से आप इसे हार्वेस्ट कर सकते हैं। बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है जब आप organic तरीके से सौंफ उगाएंगे तो बहुत ही अच्छी लगती है ये। और एक grow bag है पंद्रह बाई पंद्रह इंच का, चार पांच सौंफ के पौधे लगे थे तो अभी अच्छे चल रहे हैं। इसकी हार्वेस्टिंग करेंगे, ज़रूर आपको बताएंगे। और मेरे स्टिकी ट्रैप में देखिए कितनी सारी, देखिए कितनी मक्खियां हैं, ये वाइट फ्लाई हैं, इन्हीं से बहुत सारे रोग होते हैं। लीफ माइनर इन्हीं से होता है, लीफ कर्ल इन्हीं से होता है, बहुत प्रॉब्लम होती है। और garden में इतनी सारी हैं अभी तो कि पूरा देखिए ये भर गया है स्टिकी ट्रैप। तो ये चल रहा है अभी। यहाँ पे कुछ टमाटर लगाए थे तो इन टमाटर में जो है न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, तो इनके लिए हमने स्टिक लगा दी है। ये देखिए न्यू ग्रोथ हो गई है और इनमें फ्रूटिंग होने लगी थी जब हमने इन्हें लगाया था, क्योंकि यहाँ पे लगा था हमारा वाटरमेलन जो कि हो नहीं रहा था। देखिए ये है वाटरमेलन, तो इसका एक ही पौधा ये देख रहे हैं आप चल रहा है। अभी देखते हैं इसमें मिल जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, वाटरमेलन खाएंगे तोड़ के खुद का। अभी तक मुझे मिला नहीं है टेरेस पर, तो देखते हैं कब मिलेगा। इस तरफ आप देख रहे हैं तो ये लौकी है और लौकी की बेल आप देखिए काफ़ी ज़्यादा फैल चुकी है। और ये गोल वाली लौकी है जो कि स्पॉट होते हैं इसमें और बहुत ज़्यादा लगती है, ऐसा मैंने सुना है। पहली बार मैंने इसे लगाया है। जो पुराने पौधे थे अब उन्हें हटा दिया है। तो इसमें फूल तो आ रहे हैं इस तरह से, लेकिन मैं हैंड पॉलिनेशन नहीं कर पा रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं ये भी फूल मुरझा गया है। तो आ, हैंड पॉलिनेशन करेंगे तो मे बी ये सक्सेस हो जाएंगे, वरना अगर पॉलिनेशन नहीं हुआ होगा तो ये फूल जो है सूख जाएंगे। तो अभी मौसम साफ़ नहीं था तो पॉलिनेशन नहीं कर पाया। इनके फूल बहुत जल्दी मुरझा जाते हैं, ये भी एक खासियत है। तो फूल तो काफ़ी ज़्यादा दिख रहे हैं, अब देखते हैं लौकी कब मिलती हैं। ये देखिए फूल तो बहुत हैं। तो ये लौकी, कुछ लौकी के पौधे यहाँ भी लगाए थे तो ये चल रहे हैं, यहाँ पे स्लो स्लो बढ़ रहे हैं। और ये टमाटर का बैच है तो इसको ज़रूर देखिए। ये टमाटर लगभग चार फीट के होने वाले हैं और ये भी मैंने गर्मी के लिए ही लगाए थे। मैं बिल्कुल डाउट में था कि इन्हें लगाऊं कि ना लगाऊं, लेट तो नहीं हो गया, लेकिन ठीक है। फरवरी के लगभग एंड में हमने ये टमाटर लगाए थे और अब आप नीचे से देखेंगे तो इनमें ढेर सारे टमाटर आ गए हैं। ये देखिए इनमें ढेर सारे टमाटर आ गए हैं और नीचे से हमने इनके पत्ते हटा दिए हैं, जो भी एक्स्ट्रा पत्ते थे और जो इन्फेक्टेड लीफ थी, पत्तियां थीं, वो हमने हटा दी हैं। जैसे कि ये लगी हुई है, इसको तोड़ देते हैं। ये देखिए इस तरह से लीफ माइनर वाली या जो भी पत्तियां हैं उन्हें हटा दी हैं। और नीचे से grow bag आप देख सकते हैं, बहत्तर छत्तीस बारह इंच का ये grow bag है और इसमें अच्छे से ये जो है टमाटर हो रहे हैं। ऊपर से भी बड़े <clears throat> सुंदर दिख रहे हैं और ऊपर से भी काफ़ी अच्छे हैं ये, तो बहुत अच्छा रिजल्ट।
इस तरफ भिंडी जो आप देख रहे हैं सामने, तो भिंडी लगी हुई है। और भिंडी में क्या है, यहाँ पे मैंने लगाई थी लाल भिंडी। तो लाल भिंडी से अब क्या हो रहा था कि कुछ पौधे तो उग नहीं पाए थे, ख़राब हो गए थे, तो मैंने और यहाँ पे हरी भिंडी को लगा दिया है। सामने आप देख रहे हैं तो लौकी लगी हुई है। ये भी हमारी चिली अचारी के पौधे थे, तो इनमें भी लीफ माइनर आया था, तो हमने इसको, सॉरी लीफ कर्ल आया था, तो हमने इनको भी कट कर दिया है, हटा दिया है यहाँ से। और आप देखते हैं इनकी न्यू ग्रोथ अच्छी होती है कि नहीं। यहाँ पे है एक खीरा का बैच और यहाँ पर भी खीरा लगने लगी है और थोड़े-थोड़े खीरा यहाँ पर आ रहे हैं। अब देखते हैं कैसे खीरा मिलते हैं। ये बेल काफ़ी अच्छी हो रही है, काफ़ी घनी है यहाँ पर। इस तरह से खीरा आ रहा है, ये देखिए ये लगा हुआ है, तो इस तरह से खीरा लग रहे हैं यहाँ पर। और ये है हमारा टमाटर का बैच। अब इसमें हो क्या रहा है, इस टमाटर के जो भी पौधे हैं अब इनमें बहुत ज़्यादा लीफ माइनर आ गया है, तो धीरे-धीरे ये ख़त्म हो रहे हैं। तो इस बार इनकी हार्वेस्टिंग करेंगे और जो भी छोटे टमाटर बचेंगे उन्हें भी एक दो दिन में या एक हफ्ते में हार्वेस्ट करके फिर इस टमाटर को हटा देंगे, क्योंकि अगर इन्हें रखेंगे तो ये अगर मैच्योर हो गया लीफ माइनर तो फिर बाद में बहुत प्रॉब्लम होगी। तो इन्हें हमें जल्दी से जल्दी हटाना होगा, ज़्यादा टाइम नहीं है हमारे पास। यहाँ पे एक खीरा लगी है, तो खीरा के भी ये देखिए यहाँ पर खीरा लग रहे हैं। तो खीरा मैंने काफ़ी लगाई है इस बार, और पसंद है खाना, पानी का अच्छा सोर्स होती है। ये एक लौकी है, तो यहाँ पे एक सफ़ेद करेले हमने लगा दिए हैं, ये देख सकते हैं आप। ये वाइट करेले जो कि वो हो नहीं रहे थे बड़े, तो मैंने यहाँ फिर से वाइट करेले लगा दिए हैं। और इसका वीडियो चैनल पे पब्लिश है कि कैसे आप करेले के बीज उगा सकते हैं, बिल्कुल नए तरीके से जर्मिनेट करके मैंने इन्हें लगाया है। और जैसे ही आप जर्मिनेट करके लगाते हैं तो दो से तीन दिन में ही ये करेले उगने लगते हैं। तो इसका वीडियो ज़रूर देख लें, बड़ा ही यूनिक मेथड है और उससे सक्सेस रेट बढ़ जाता है। देखिए मैंने पाँच यहाँ पर बीज लगाए थे तो चार उग गए हैं, यहाँ पे तीन उगाए हैं, एक दो भी में भी यहाँ से देखिए ये भी निकल रहा है, तो चार ये उगाए हैं। तो इस तरह से बहुत अच्छा सक्सेस रेट मिलता है हमें, इस मेथड को ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पे आ जाएँ तो यहाँ पे जुकनी है जो मैं अभी बात कर रहा था, तो यहीं से फूल लूँगा मैं और जुकनी के, और फिर वहाँ से कर देंगे पॉलिनेट। यहाँ पे आप अंगूर देख लीजिए, ये अंगूर की बेल है और यहाँ पे लग रहे हैं अंगूर, लेकिन इनमें भी कुछ प्रॉब्लम लग रही है। देखिए काले काले निशान आने लगे हैं, तो शायद ये ख़राब हो रहे हैं। तो अंगूर की प्रूनिंग करने के बाद न्यू ग्रोथ हो रही थी और इसमें लग रहे हैं अंगूर। यहाँ पे हमारी जुकनी सारी और ये गन्ना लगा हुआ है। अच्छा, इस तरफ क्या है, इस तरफ आ रहे हैं हमारे छप्पन कद्दू, और छप्पन कद्दू में देखिए इस तरह से छप्पन कद्दू आ रहे थे। अब इनमें भी मेल फूल नहीं थे तो हमने जुकनी के ही जो आ, मेल फूल था उससे पॉलिनेट कर दिए हैं इन्हें। और अब यहाँ पर ढेर सारे, यहाँ पे भी मैं हैंड पॉलिनेशन कर दूंगा। ये है हमारी गवार फली, ये आप देख सकते हैं। तो गवार फली के जो बीज हैं वो भी मैंने अंकुरित करके लगाए थे और अब ये अच्छे से बड़े होने लगे हैं। यहाँ धूप कम आती है तो देखते हैं ये कैसे बढ़ेंगे। और ये है हमारा चिया सीड का पौधा, इसके ये हार्वेस्ट कर लिए हैं हमने, कुछ और कुछ छोड़ दिए हैं तो इन्हें भी हम तोड़ लेंगे। कुछ बैगन हैं। ये है हमारा पुदीना, आप देख सकते हैं पुदीना बहुत अच्छा है और काफ़ी अच्छा हो रहा है। ये बीज से उगाया गया पुदीना है, इसलिए आप थोड़ा अलग दिख रहा होगा। और इसके बीज आपको मिल जाएंगे वेबसाइट organic बाज़ार डॉट नेट पे अवेलेबल हो गया है, स्टॉक आ गया है, आप खरीद सकते हैं। ये है हमारी लाल भिंडी। तो फिलहाल, और ये है एक grow bag जिसमें इस तरह से साइड पॉकेट होते हैं। तो यहाँ पे हमने पुदीना लगाया है और बीच में हमने लगाया है बैगन को, ये पिंक कलर का बैगन है। तो ये grow bag अभी हम ट्रायल कर रहे हैं, अगर सक्सेस होगा तो बिल्कुल आपके लिए अवेलेबल करा दिया जाएगा। इसका ट्रायल अभी चल रहा है, कितना सक्सेस होते हैं। पॉकेट वाला होता है, इसे kitchen garden grow bag या स्ट्रॉबेरी grow bag के नाम से जाना जाता है ये। और यहाँ पे सारी स्ट्रॉबेरी लगी हुई हैं। तो इस तरफ का ये अपडेट है। अब चलते हैं हमारे fruit प्लांट की तरफ और देखते हैं उनका क्या अपडेट। अब देखिए यहाँ से जो है ये हमारे fruit प्लांट आ गए हैं। तो ये है यहाँ पर अनार, ये है हमारा पिंक अमरूद। अब पिंक अमरूद की मैंने कर दी थी प्रूनिंग, प्रूनिंग करने के बाद आ गए हैं इसमें ढेर सारे। आप देखिए इस तरह से फ्लावर बर्ड्स आ गई हैं, तो यहाँ पे लगेंगे अमरूद और बहुत सारी आई हुई हैं। इसके बाद यहाँ पे है एक हमारा जो एप्पल बेर था उसका पौधा है। जो कड़ी पत्ता मैं लेकर आया हूँ तो वो ये है, आप देख सकते हैं यहाँ से ये इसका स्टेम है और बहुत ही पतला है, तो इसे सहारे की ज़रूरत रहेगी, इसे करेंगे ट्रांसफ़र। अभी आप देख रहे हैं मैंने कड़ी पत्ता लेकर आया हूँ, एक ये सहतूत लेकर आया हूँ, एक ये गुड़हल लेकर आया हूँ। तीनों पौधों को मैंने एक तो एक साथ रखा हुआ है और क्या किया हुआ है आप देखिए, ये जो हमारे दूसरे पौधे हैं इनके साथ रखा है सेडी एरिया में। तो जब भी आप नर्सरी से पौधे लेकर आएँ तो इस तरह से रखिए। इनका तीसरा दिन है, तीन दिन में में भी ये सेट हो जाएंगे। तीन से पाँच दिन रखिए, जब ये सेट हो जाएं तो सुबह के समय या शाम के समय आप इन्हें ट्रांसफ़र कर दीजिए बड़े grow bag में। इसके बाद यहाँ पे जो है हमारा एक करौंदा है और करौंदे में आने लगे हैं फूल, मैं आपको दिखा देता हूँ। कल ही हमने देखे थे यहाँ पर, ये देखिए। तो ये जो आप देख रहे हैं ये करौंदे में फूल आ रहे हैं, फिर यहाँ पर करौंदा लगेगा। क्रैनबेरी इसको कहते हैं इंग्लिश में और बहुत फ़ायदेमंद होता है। अब तो बहुत कम मिलता है मार्केट में, आपको मिलेगा भी नहीं। अब इसके जूस आने लगे हैं, मेडिकल स्टोर में मिलते हैं, जो लोग अब पीने लगे हैं, बहुत हेल्थ बेनिफिट होता है उसका। ये है हमारा जो नींबू है और ये नींबू बहुत बड़े साइज़ का होता है। तो अभी इसमें नींबू आ रहे हैं और बिल्कुल देखिए कितने सारे आ रहे हैं, इस तरह से गुच्छों में लग रहे हैं। तो अब ये नींबू मिलेगा इस साल हमें। और कल मैंने कुछ प्रूनिंग भी की थी और उसकी ये पत्तियां यहाँ पर हैं, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, जो अनार है, अनार की हमने प्रूनिंग की थी, ये देख सकते हैं आप, इसी में हमने मल्च कर दिया है इसी पत्तियों से। अनार की इस तरह से प्रूनिंग ज़रूरी होती है अगर आप अनार में ढेर सारे फूल लेना चाहते हैं। ये देखिए कितने सारे फूल आ रहे हैं और अनार लगेंगे। अनार की जो ऊपर की टिप होती हैं ये पत्तियों की, इन्हें काटा जाता है। एक्स्ट्रा ग्रोथ को हटाते जाएंगे तो फूल लगेंगे, वरना फिर ये गिरते, गिरने लगते हैं, फूल नहीं लगते, लगते हैं गिर जाते हैं, अनार नहीं बनते। ये मौसम्बी का एक प्लांट है हमारा और ये भी ठीक चल रहा है। और ये, ये में भी ये देखिए इसमें कीड़ा लग गया है, इसको हमें तोड़ना होगा। ये देख सकते हैं आप, ये देखिए ये इल्ली हुए उसके जैसी, ये देखिए उसे हटा देंगे। और ये नींबू का पौधा एक, इसके बाद यहाँ पर ये संतरे जैसा लग रहा है तो ये संतरे का है। और इसके बाद यहाँ पर हमारी चेरी, और चेरी में आ रहे हैं फूल, लेकिन गर्मियाँ तेज़ होंगी तो शायद फूल ना बन पाए। देखते हैं अब कैसे फूल बनते हैं इसके कि नहीं। ये हमारा एप्पल बेर, और ये जो एप्पल बेर है मैंने एयर लेयरिंग से बनाया था, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अब इसमें आ रहे हैं फूल। देखते हैं अब इसमें कितने एप्पल बेर हमें मिलेंगे। ये चीकू का पौधा है। अच्छा, चीकू में जो ये चीकू लगे हैं ना, ये बहुत स्लो बढ़ रहे हैं, दो तीन महीने से ऐसे ही हैं, बढ़ ही नहीं रहे हैं, पता नहीं क्या है, तो देखना पड़ेगा। मैं फर्स्ट टाइम ग्रो कर रहा हूँ। ये है हमारा एक अमरूद का पौधा जो कि पिंक अमरूद ही है। अब इसकी खासियत क्या है, इसे हमने लगाया है सॉइललेस मीडिया में, और इसमें देखिए नीचे बर्मी कंपोस्ट भी बना रहे हैं। इसके अंदर जो केंचुए हैं मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए, तो ये बर्मी कंपोस्ट नेचुरली बना हुआ है इस grow bag में। और इसकी हमने पतली स्टेम लगाई थी इस तरह से, और अब इसकी स्टेम काफ़ी मोटी हो गई है। इसमें आ रहे हैं इस तरह से फूल, तो इनको मैं हटाते जा रहा हूँ। मैंने यहाँ पर बस ये चार छोड़ दिए हैं। क्यों छोड़ दिए हैं? ताकि इसका फल की साइज़ जान पाएँ। और इसको हम इसमें फ्रूटिंग नहीं लेंगे इस साल, एक दो ही फल लेंगे, क्योंकि अगर फ्रूटिंग ले ली तो ये पौधा कमज़ोर हो जाएगा और पूरी एनर्जी इन fruit में लगाएगा। तो ज़्यादातर मैंने हटा दिए हैं और नए जो फूल आते हैं उन्हें भी मैं हटाता हूँ। कैसे हटा देता हूँ? तो देखिए ये जैसे फूल आ रहे हैं, इस स्टेज में हम इन्हें इस तरह से तोड़ देते हैं, ऐसे हम तोड़ देते हैं। नीचे आप देख सकते हैं ये, ये पड़े हुए हैं जो मैंने काटे हुए थे कल। तो इस तरह से इन्हें तोड़ते हैं ताकि और गलती से कोई फूल छूट भी गया तो आप उसे बाद में तोड़ दीजिए, लेकिन अभी हमें इसमें fruit लेना नहीं है वरना ये पौधा कमज़ोर हो जाएगा। दूसरा ये चीकू का पौधा है, तीसरा ये अमरूद का पौधा है, इसकी भी मैंने, ये भी मैंने घर पे ही बनाया है। इसकी भी मैंने देखिए यहाँ से हार्ड प्रूनिंग कर दी थी। अब इसमें भी आप देख रहे हैं तो यहाँ पे भी आ रहे हैं फूल, तो इन्हें भी हम हटा देंगे। इसमें भी हम फूल इस साल नहीं लेंगे क्योंकि हमें अभी इसको बड़ा करना है, ना कि हमें इससे अमरूद लेने हैं। अमरूद तो हम इससे खाएंगे काफ़ी, लेकिन अगले साल जब ये हो जाएगा अपना मजबूत पौधा। और इसके नीचे क्या हो रहा था, नीचे भी यहाँ पर देखिए बहुत सारी न्यू ग्रोथ हो रही थी, तो हमने नीचे से सब हटा दिए। तो ऊपर से ही हम लेंगे ये, और आजू बाजू एक दो तीन हमने स्टेम छोड़ी हुई हैं।
ये है हमारी चेरी और इसमें भी आ रहे हैं ढेर सारे फूल। अब देखते हैं ये फूल चेरी में कन्वर्ट होते हैं कि नहीं। अगर गर्मियाँ ज़्यादा होंगी तो नहीं होंगे, गर्मियाँ अगर अभी ठंड रही तो फिर ये ज़रूर कन्वर्ट हो जाएंगे जो है आ, चेरी में। तो यहाँ से और दो आम के पौधे हैं यहाँ पर जो लगे हुए हैं। तो ये फ़िलहाल का अपडेट है मेरे Terrace garden का। और कुछ यहाँ पर पौधे हैं जो छोटे हैं अभी, तो ये ठीक हैं। इनमें से जितने पौधे अभी लगाने थे हमने उतने रखे हुए हैं। कुछ ये पपीता के पौधे हैं, आपने नहीं लगाया है पपीता तो ज़रूर लगाइए, अभी अच्छा समय चल रहा है। पपीता में रेड लेडी मिल जाएगा, हाइब्रिड पपाया मिल जाएगा, उनसे आप लगाएंगे तो बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा और ये बहुत अच्छा हो जाता है। तो देखिए अभी हम पौधे बना रहे हैं, अश्वगंधा भी मैंने लगाया हुआ है और एक ये नींबू का बीज लगा दिया था आ, संचित ने, तो ये आप देख सकते हैं अभी ये उग रहा है, एक महीना लग गया इसको, ये अभी उगना शुरू हुआ है। बाकी इससे हम पौधा नहीं लगाएंगे। एक मैंने लगाया था पहले जिसमें अभी तक जो है फल नहीं आए हुए हैं, लगभग तीन साल से ज़्यादा हो गए हैं। तो ये है garden tour का वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। और ये वही पुदीना जिस पर हमने बात की थी स्टार्टिंग में। बाकी आप अपने garden में क्या कर रहे हैं उसके बारे में भी बताएं। आपके कोई सवाल हैं तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में पूछें, बिल्कुल मैं आंसर कर दूंगा। और garden tour के बारे में लोग पूछ रहे थे कब आएगा कब आएगा, थोड़ा सा लेट हो गया। हफ्ते में एक बार garden tour का वीडियो ज़रूर आ जाता है। मैं कोशिश करूंगा कि हफ्ते में एक दिन ज़रूर garden tour का वीडियो आपके लिए लेकर आऊँ। आज का ये garden tour का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। अच्छा लगा हो तो LIKE करें, SHARE करें। मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।